हाय गाइस, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे name of special symbols and characters. अगर आप मोबाइल और Computer यूज़ करते हैं तो देखिएगा कीबोर्ड में कई सारे ऐसे सिंबल्स होते हैं जिनका नाम आपको नहीं पता होता है, इसलिए उसे यूज़ करने में डिफ़िकल्टीज होती है। जैसे अगर आपको कहे कि आप इन सिंबल्स का यूज़ कीजिए तो इनका नाम आपको पता होगा तभी तो आप इनका यूज़ कर पाएंगे। तो आज के इस वीडियो में हम इन सभी सिंबल्स का नाम आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, डेफिनेटली आपके लिए बहुत यूज़फुल साबित होगा। देखिए, सबसे फर्स्ट सिंबल से इसे कहते हैं एक्सक्लेमेशन मार्क। सेकेंड सिंबल है, इसे कहते हैं एंड, या फिर आप कह लीजिए एम परसेंट इसका नाम होता है और एंड के लिए भी हम इसका यूज़ करते हैं। फिर इसका नाम होता है ब्रैकेट और स्क्वायर ब्रैकेट भी हम इसी को कहते हैं। लेकिन सिंगल इसका यूज़ करना हो तो आप कहेंगे ओपन ब्रैकेट और इस सिंबल को यूज़ करना हो तो आप कहेंगे क्लोज ब्रैकेट। फिर इसके लिए आप कहेंगे करली ब्रेसेस और करली ब्रैकेट्स भी इसी को कहा जाता है। सिंगल यूज़ करने के लिए ओपन करली ब्रेसेस और इसे क्लोज करने के लिए क्लोज करली ब्रेसेस। इसके बाद इस सिंबल को कहते हैं पैरेंथेसिस। जब इसे स्टार्ट करते हैं तो कहते हैं ओपन पैरेंथेसिस और जब क्लोज करते हैं तो कहते हैं क्लोज पैरेंथेसिस। इस ब्रैकेट को कहते हैं एंगल ब्रैकेट, इसका नाम होता है। सिंगल जब हम इसका यूज़ करते हैं तो कहते हैं लेस देन और इसका यूज़ करते हैं तो कहते हैं ग्रेटर देन। और इस सिंबल को कहते हैं टिल्डे या टिल्डी, आप दोनों कह सकते हैं। चलिए इसी तरह के और भी सिंबल हैं उनका हम डिस्कस करते हैं। इसके बाद इस सिंबल को कहेंगे बैक कोट, इसका नाम है एट साइन, इसे कहते हैं हैश और नंबर साइन भी इसी को कहा जाता है। इसके बाद है ये, इसे कहते हैं एस्ट्रिक और स्टार, दोनों आप कह सकते हैं। इसका यूज हम Computer में करते हैं मल्टीप्लाई करने के लिए। इस साइन को कहते हैं डॉलर साइन, इसे कहते हैं परसेंट साइन, जिसे जिससे हम परसेंटेज निकालते हैं। इसे आप कहेंगे कैरेट। इस साइन को कहते हैं हाइफन और माइनस और डैश, तीनों कह सकते हैं। जब दो नाम के बीच में यूज होता है तो हम हाइफन कहते हैं, कैलकुलेशन करने के लिए यूज करते हैं तो माइनस कहते हैं, और डैश का भी यूज होता है अगर दो नाम के बीच में हो तो आप उसे डैश भी कह सकते हैं कि डैश दो। फिर इस सिंबल को कहते हैं अंडर स्कोर, इसे कहते हैं सेमी कोलन। इस सिंबल को कहेंगे कोलन, इसे कहते हैं कोटेशन मार्क या फिर आप क्या कहेंगे इन्वर्टेड कॉमर्स। इसके बाद नेक्स्ट है, इसे कहा जाता है सिंगल कोट या फिर अपोस्ट्रोफी, इसका नाम है डॉट या फिर आप कह लीजिए फुल स्टॉप, दोनों कहते हैं। इसका नाम है क्वेश्चन मार्क, इसे कहते हैं फॉरवर्ड स्लैश या डिवीजन। जब एक नंबर से दूसरे नंबर को डिवाइड करते हैं तब इसे हम डिवीजन के रूप में यूज करते हैं और इसका नाम है फॉरवर्ड स्लैश।
इस सिंबल को कहते हैं बैकवर्ड स्लैश। और जब इन दोनों सिंबल का नाम है स्लैश, लेकिन इसका यूज करेंगे तो फॉरवर्ड स्लैश और इसके लिए कहेंगे बैकवर्ड स्लैश। इसके बाद नेक्स्ट है, इसे कहा जाता है पाइप या फिर आप कह लीजिए वर्टिकल बार। इस सिंबल का यूज होता है रुपी मार्क के लिए। इसका यूज होता है इज इक्वल टू का साइन है ये। टीएम जो होता है इसका फुल फॉर्म होता है ट्रेडमार्क। सी को इस तरह से घेरा रहेगा तो इसे कहते हैं कॉपीराइट का सिंबल है ये। आर है तो इसे रजिस्टर्ड का सिंबल है। सी के ऊपर इस तरह का डॉट रहेगा तो इसे कहते हैं डिग्री सेल्सियस। इसका यूज होता है टेम्परेचर मापने के लिए। इस सिंबल को हम कहते हैं डिग्री। जैसे आप देखिएगा 360 डिग्री, 90 डिग्री, 180 डिग्री होता है तो उसके लिए हम इस सिंबल का यूज करते हैं। इस सिंबल का नाम है पाउंड, ये करेंसी है। इस सिंबल का नाम है यूरो, ये यूरो करेंसी है। इसका यूज होता है कोमा, इसका नाम है कोमा, बेसिकली इसका नाम ही है कोमा। इस सिंबल को कहते हैं डेल्टा और इस सिंबल को कहते हैं पाई। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।